Hello and welcome again my friends and dear students आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Methods of Beekeeping Beekeeping के Methods के बारे में अर्थार्थ Beekeeping जिसको हम Epicalature के नाम से भी जानते हैं Beekeeping करने के लिए कौन-कौन सी विदियों का प्रियोग किया जाता है वो कौन-कौन सी विदिया हैं जिससे हम मधुमक की पालन कर सकते हैं साथ ही हम इसमें ये भी समझेंगे कि Equiments जिनको हम Appliances भी कहते हैं Use in Beekeeping Beekeeping में कौन-कौन से Equiment ये हम कह सकते हैं Appliances कौन-कौन से इस्तमाल किये जाते हैं उनके बारे में इस वीडियो में समझने का हम प्रियास करेंगे इससे पूर वीडियो में हमने ये जाना कि Epiculture में मधुमक की कौन-कौन सी Species का प्रियोग किया जा सकता है और कौन सी Species का प्रियोग नहीं किया जा सकता है जिसमें हमने अलग-अलग species के बारे में जाना इसके अलावा हमने ये भी समझा कि epiculture होता क्या है अगर हम यहां short में बात करें तो epiculture क्या होता है यानी हनी बी को पालना क्यों क्योंकि उनसे हमें सहथ और वेक्स जो पधार्थ प्राप्त करने हैं तो उन पालने की जो विदी होती है उसको हम epiculture के नाम से जानते हैं यानी सरल सब्दों में ये कह सकते हैं कि मदुमकी के पालने की विदी को हम epiculture कहते हैं और ये पाला क्यों हो जाता है वो हमारे फाइदे के लिए पाला जाता है जिसमें हमें सहथ प्राप्त होता है और वेक्स प्राप्त होता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं methods of beekeeping जिसमें जो यहां पर जो उपकरण दिये गए हैं उनमें एक खास टोपिक और हम पढ़ेंगे और वो है आर्टिफिशल बी हाइव के बारे में यानि जो कृत्रिम रूप से जो मदुमक्खी का चत्ता बनाया कैसे जाता है उसके बारे में भी हम समझेंगे सबसे पहले बात करते हैं Methods of Bee Kipping जो की दो प्रकार का होता है यानि मदुमक्खियों को पालने के तरीके दो प्रकार से थे फर्स्ट वन जो पहला है Old Indigenous Method जो की पुराना है और दूसरा जो है Modern Scientific Method जिसमें वर्तमान में कुछ वेग्यनिक परणालियों का यूज़ करते हुए क्योंकि ये परंपरागत रूप से चलता आया है बहुत पुराने समय से चलता आया है जिसमें क्या होता है In the ancient times to get honey पुराने समय में सहत प्राप्ट करने के लिए A person used to go to under a beehive by wrapping a thick cloth all over the body and smoke it by the burning of garbage or grasses near to beehive यानि beehive के नजदीक किसी भी जो इनसान जो उसको सहत प्राप्ट करना होता है उसको वहाँ पर जो सहत के चत्ते के पास जाकर वो आस पास जो भी वहाँ पर घास फूस या जो garbage जो कच्रा होता है उसको जला कर वहाँ धुआ कर दिता है और अपने चारो तरफ एक मोटा कपड़ा जिसे मदमक्हिया काटे नहीं तो वो अपने सरीर के उपर ओड लेता है उसके बाद में क्या होता है उस दुए के कारण डू टू दा स्मोक उस दुए के कारण जो घास फूस जलाए जाता है तो उसमें दुए की वज़े से मदमक्हिया वहाँ से उड़ कर चली जाती है और the rest of the honeybees were killed और हो सकता है उस दुए की वज़े से कुछ मक्हिया वहाँ से मर भी जाती है and the honey got by the breaking the hive और उसके बाद में उस छत्ते को तोड लिया जाता है और उससे छत्ते से honey प्राप्त किया जाता है In this method, honey is separated from the hive by squeezing it इस प्रक्रिया में छत्ते को squeeze करके निचोड कर फिर सहद प्राप्त किया जाता है So इसमें क्या होता है? During this, अगर हम squeezing कर रहे हैं छत्ते को So क्या हो रहा है? जा larva, pupa and their eggs present in the hive are also destroyed इस प्रक्रिया में जो larva, pupa और मदुमक्यों के जो egg होते हैं जो की hive में present हैं वो भी nest हो जाते हैं And the remains of their body also get mixed in the honey और उनके जो body parts होंगे Body parts में अगर कोई मक्य उस सहद को, उस छते को जब हम निचोड रहे होते हैं तब उसमें जो अंडे होंगे या लारवा होंगे या उनके pupa होंगे या हो सकता है कोई मक्य अंदर फसी रह जाए उनके निचोडने से सहद में भी वो impurity जा जाती हम ये कह सकते हैं कि उनमें लारवा भी आ सकता है उसमें pupa भी आ सकता है और कुछ मक्यों के अंडे भी उसमें हो सकते हैं So उसमें actually क्या हो रहा है The honey obtained in this way was not pure इसमें जो सहद जो प्राप्त किया जाता है वो शुद्ध नहीं हो पाता है Generally people started using pictures, boxes and sticks Generally पुराने समय में जहां पर च्छता लगावा होता है उसको तोड लिया जाता था लेकिन दीरे दीरे लोगों को लगा ये महत्व का है सहद का अपना role होता है उनके महत्वण भूमी का होती है हम कह सकते हैं कि इसका medicinal use भी है तो लोगों ने फिर start किया कि अब हम इसको अपने घर के आसपास या हम चाहें वहाँ पर इसको लगाना सुरू करें तो इसमें लोगों ने मटकों में यानि घड़ों में boxes में और कई sticks paid की जो तहनिया होती है वहाँ पर कोसिश सुरुवात की कि यहाँ पर मक्हियां आकर बैठे due to which bees start making hive in them जिससे कि उन भागों पर जैसे कि pictures पर boxes पर और sticks पर या other कोई part हो वहाँ पर आके वो अपना घर बनाए but it was not necessary that bees must make hives there लेकिन यह कोई जरूरी नहीं है कि वहाँ पर मक्हियां आकर बैठे ही इस वज़े से old indigenous method में कई तरह की कमिया है कमिया in the sense एक कमी तो जैसे कि यह मदमक्ही की जो सहद जो प्राप्त किया जा रहा है उसमें impurity को बढ़ाने का काम कर रहा है यह हम कह सकते हैं इसमें जो सहद प्राप्त किया जाता है उसमें impurity ज़्यादा होती है दूसरी बात हमें हर बार एक नए चत्ते को नुक्षान पहुंचाना पड़ता है जिसमें मदमक्हीयों को बार बार उस काम के लिए मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है और तीसरी बात हमें पता नहीं होता है कि हमें जो हनी कॉम्ब है वो कहां पर प्राप्त होगा उसके जगे क्या रहेगी सो कई सारे इसमें नुक्षान थे इस वज़े से वर्तमान में कुछ वेगनिक पड़नाली का प्रियोग करते हुए जिसमें क्या होता है इन मोर्डन मेथर्ड आर्टिफिशल बी हाइवस आर यूज इस प्रक्रिया में आर्टिफिशल बी हाइव का प्रियोग किया जाता है यानि क्रत्रिम मदुमक्की के चत्ते का प्रियोग चत्तों का प्रियोग किया जाता है which can be lifted from one place to another place जिनको एक जगह से दूसरी जगह इस्तनांदृत किया जा सकता है to obtain honey और honey प्राप्त करने के लिए they are not broken इनको तोड़ने की आव सकता नहीं है rather the same hive is used again and again so that the bee do not have to change place again and again अगर hive वही रहेगा मदुमकी का घर वही रहेगा तो मदुमकीों को जो उनका जो इस्तान होता है वो भी जगह उनकी बदलेगी नहीं क्योंकि वो एक जगह पर जिसमें हम बात कर रहे है artificial bee hive में ही वो अपना घर बनाएगी वहीं पर सहद इकटा करेगी और वहीं से हम भी उसको प्राप्त कर लेंगे इसमें मक्यों को घर बनाने की या हम कह सकते हैं उनका हाईव बनाने के लिए कोई मेनत नहीं करने पड़ती है and there are no impurities or body parts in the honey इसमें हम समझेंगे कि artificial जो bee hive होता है उसमें एक chamber कुछ ऐसे होते हैं इनको बनाए इस तरह से जाता है कि इनके body parts इनके जो larva होते हैं इनके जो pupa होते हैं ये एक अलग भाग में रहते हैं जबकि सहद वो दूसरे भाग में पाया जाता है तो इसमें impurities भी है वो बहुत कम हो जाती है इसमें care takers के द्वारा यानि जो देख पाल कर रहा होता है मदु मक्ही पाल करता जो होता है वो इन मक्हियों को आसा नीचे देख सकता है जैसा वेदर होगा जैसा climate होगा उस according इनको एक जगे से दूसरी जगे ले जाया जा सकता है ये इसके benefit भी होंगे यानि अगर मौसम गरम हो गया है या ज़्यादा ही ठंडा हो गया तो इसके इस्तान पर इनको जगे बदली चा सकती है जो अदर इनके predators है या इनको नुकसान पहुंचाते है भी हाई को नुकसान पहुंचाते है उनसे भी एसे करत्रिम या हम कह सकते हैं कि अनी का production किया जाता है ये कुछ plates हैं जिसमें मक्यों के साथ में इसको दिखाए गया है और इसमें वो भाग है जहां से इसमें सैद प्राप्ट किया जा सकता है और वेक्स प्राप्ट किया जा सकता है तो ये तो बात हुही कि methods of beekeeping जो दो है एक तो old indigenous method है और दूसरा जो होता है वो modern scientific method है जिसमें मदमक्यों के पालने के तरीके हैं पुराने जो तरीका था old indigenous method था जिसको हम traditional method भी कह सकते हैं वो उसमें कई परकार के नुक्षान थे लेकिन वर्तमान में modern scientific method का use करते हुए हनी को एक business के रुप में हुए सकते हैं इक्विमेंट्स यूज इन भी किपिंग, भी किपिंग में कौन-कौन से इक्विमेंट्स यूज किये जाते हैं तो यहाँ पर कुछ important यहाँ पर इक्विमेंट्स दिए गए हैं उनको हमें ध्यान में रखना है, सबसे महत्वपून और इस epical culture का या भी किप well होता है, gloves होता है, इसमें smoker के रूप में brush है, scrapper है, hydrometers है, जो की humidity को measure करता है, thermometer जो temperature को बताता है, यानि ये कुछ appliances है, जिनका सामानेता use beekeeping में किया जाता है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण artificial bee hive है, जिसको आगे हम इसी में हम continue समझेंगे, लेकिन यहां पर देख सकते हैं, यह एक जो diagram यहां पर picture जो लगाई गई है, यह एक artificial bee hive की है, इसको यह एक sample के रूप में है, जिसमें कुछ भाग होते हैं, एक होता है, इसमें बाग stand होता है, जो की नीचे की तरफ इस्तित होता है, जमीन से जुड़ावा भाग होता है, उसके बाद में एक बोड जिसको हम bottom board कहते हैं, वो पाय जाता है, उसके बाद में कुछ boxes पाये जाते हैं, जिन को हम brood chamber भी कहते हैं, उसके बाद में है queen excluder, जिसमें queen को separate करने के लिए एक जाली लगाई जाती है उसके बाद में हनी सूपर और बोक्स जो लगाई जाते हैं उसमें जो सहद है वो बनाया जाता है और उसके बाद में दो कवर पाया जाते हैं एक इनर कवर है और उसके ऊपर एक आउटर कवर पाया जाता है तो इस तरह से एक आर्टिफिशल बी को हम और डिटेल से समझते हैं अमेरिकन साइंटिस्ट लोरेंजो लेरें लेंगस्ट्रोथ created an artificial hive in 1851 1851 में एक artificial hive का निर्मान किया गया जो की लेंगस्ट्रोथ के द्वारा निर्मान किया गया है इसको model के रूप में भी जानते हैं means इसमें ही कुछ परिवर्थन करके इसी तरह के जो artificial bee hive है इसका ही प्रियोग किया जाता है तो langs truth का जो artificial bee hive का जो model है ये प्रियोग में किया जाता है artificial bee hive is a wooden box ये एक लकड़ी से बनावा box होता है with one or two walls जिसमें एक या दो दिवारे होती है पर ये एक या दो दिवारे ये डिपेंड करती है कि वहाँ का वेदर कंडिशन ये वहाँ का मोसम कैसा होता है ए सिंगल वाल्ड हाइव इस मेट इन होट रीजन लेकिन डबल वाल्ड का जो हाइव है वो ठंडे प्रदिशों के लिए जहां पर ठंडे वातावन होता है वहाँ पर डबल वाल्ड का ये बी हाईव तयार किया जाता है यानि हम कह सकते हैं अगर ये बी हाइव है अगर इसमें सिंगल दीवारे हैं तो वो गरम परदेसों में यानि जहां पर टेंपरिचर ज्यादा होता है लेकिन अगर इसमें दो इस तरह से wall present है इसको दो तरफ से यानि इसमें double covering पाई जा रही है तो ये ठंडे प्रदेसों के लिए तापमान से बचने के लिए ऐसा किया जाता है ये artificial beehive ऐसे हैं जिनको एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर ले जाया जा सकता है nowadays it is used after making some necessary changes वर्तमान में जो lang stroke जो artificial beehive है इनी में कुछ change करके ही इसी को वर्तमान में model के रूप में use किया जाता है अगर हम size की बात करें इस beehive की बारे में artificial जो कृत्रिम जो चता है इसके अगर हम size की बात करें तो लगबग ये 44.8 multiplied 23.2 centimeter ये इसकी हम कह सकते हैं इसकी size ये होगी they have around 10 frames ये हो सकती है 7 to 10 frames इसमें हो सकते हैं frames का मतलब क्या है आपको यहां पर कुछ chamber में कुछ line जैसी सरचना दिख रही होगी तो actually आगे हम समझेंगे कि ये इस तरह के boxes होते हैं तो इसके इस तरह के boxes होते हैं जिनको हम बाहर निकाला जा सकता है जिनको और इनके उपर ही जो सहद होता है honey होता है वो इनके उपर ही इकटा किया जाता है तो इन frame की संक्या vary कर सकती है means इनको हम साथ से लगबग 10 तक रख सकते हैं लेकिन on average हम ध्यान रखेंगे कि इसमें साथ जो 10 हैं वो frame लगाए जाते हैं अब ये जरूरी नहीं है कि ये इस 44 x 23 cm की ही length और width का ही हो लंबाई और चोड़ाई का ही हो लेकिन इसको हम अपनी जरूरत के साथ से इसको छोटा और बड़ा किया जा सकता है means इसको हम कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं इस हाई को यहाँ उपर की तरफ से जो cover होता है इससे यहाँ पर इससे open किया जा सकता है हटाया कर इसको छत्ते को हम monitor कर सकते हैं उपर से इस lid को हटा कर इस एक multi-store structure आपको देखने से भी लग गया होगा कि एक बहु मंजली इमारत के समान से रचना होती है multi-store structure होती है in which a number of frames are placed which can be inserted or removed जिन में से कुछ जो frames होते हैं इनके अंदर सांचे जो लगे हुए होते हैं इनको अंदर बहार निकाला भी जा सकता है और अंदर वापस लगाया भी जा सकता है हम देख पा रहे हैं इसमें bottom board होता है इसके अलावा एक brood chamber होता है queen structure होता है super chamber होता है इसके बाद में दो cover पाए जाते हैं एक inner cover होता है जो अंदर की तरफ होता है एक outer cover होता है जो उपर की तरफ लगावा रहता है अब हम इसमें एक एक parts को हम समझेंगे artificial beehive consist of following parts जिसमें सबसे पहले है stand और जिसको हम base भी कहते है stand or base यानि ये आधार इस्तल होता है जिन पर जो मद मकी का कुछो करत्रिम चटता है इस पर ही खड़ा रहता है हम ये कह सकते हैं जिसको पर उपर लगावा रहता है ये stand होता है अब ये जरूरी निये stand इस तरह से ही हो हो सकता है इसमें four इस तरह से इसमें टांगे भी हो सकती है four legs के समान structure भी हो सकती है यानि it has adjustable four leg अगर इसमें adjustable four leg है तब तो ठीक है अगर ये बिलकुल flat है तब हमें जो उपर ही उपर जो top cover है इसको हमें flat करना पड़ेगा यानि इस तरह से इसको top का covering इस तरह से बनाना पड़ेगा तांकि बारिस में जो पानी है वो इनसे दूर चला जाए यानि उपर के तरफ इकटा नहीं हो it has अगर इसमें four leg है at the bottom it can be mad sloped so अगर इनमे four leg है तो इनको कम और ज्यादा करके इनमें जो पूरा जो कृत्रिम जो चत्ता है उसमें थोड़ा सा तिर्चा करके इसमें से slope बनाया जाता है so water falling in the rain drains away quickly जिससे क्या होगा अगर हम इस चत्ते को तोड़ा सा इस जो कृत्रिम चत्ता जो बनाया जाएगा इसमें से इस पूरे artificial जो कृत्रिम चत्ता है इसको हलका सा हम तिर्चा रखेंगे इसमें तोड़ा सा ढलान रखेंगे तांकि बारिश में या उपर पानी किरने से वो slope के सीधा ही तुरंत बाहर नीचे की तरफ गिर जाए दूसरा जिसमें बाग होता है bottom board यानि stand के just उपर की तरफ ये जो आग आपको दिख रहा है इसको हम bottom board कहते हैं ये bottom board कैसा होता है it is a man bass of beehive ये beehive का man bass है क्यों है ये man bass क्योंकि it has two doors in front parts इसमें front part की तरफ से door present होते है one for entry of entry of workers और and other for the exit workers ही नहीं यहां से जो भी bees होगी वो यहां से enter करती है यानि entry कोई भी जो मक्ही होगी वो entry का जो place होगा वो bottom board ही होता है यहां पर आप यह भी देख सकते हैं जैसे कि यह जो part होता है यहां पर मक्ही बैठी हुई है यहां पर मक्ही बैठी हुई है यह जो भाग होता है यहां से मक्ही enter करती है इस भाग पर यह जो भाग होता है इसको हम कहते हैं bottom board कहते हैं इसी में एक alighting board भी लगाया जाता है कई बार इसके just pass की तरफ इस तरह से थोड़ा सा घुमाव लिये हुए थोड़ा सा तिर्चा लिये हुए एक भाग लगाया जाता है जिसको हम alighting board कहते हैं जो की actually landing platform for bees मक्हियों के लिए ये landing platform की तरह काम करता है यहाँ पर आकर कोई मक्ही यहाँ पर आकर land हो सकती है यहाँ से उड़ान भर सकती है तो यहाँ पर landing platform की तरह यह काम करता है जिसको हम alighting board भी कहते हैं next हम समझते हैं high frames, wooden frames और comb foundation यह जो high frames जिसको हम wooden frames, wooden frames वैसे common word है और इनको हम comb foundation भी कह सकते हैं trays with rectangular shape made up of wooden यह आप diagram में भी देख सकते हैं यह इस तरह की सरचना होती है यह wooden से बनी हुई सरचना है जो rectangular होती है यह लगबग आईताकार होती है और यह इनको हम high frames भी कहते हैं क्योंकि इनका घर होगा यहाँ पर बनाया जाता है इनको wooden frames लकडी से बनावा frame होता है और compoundation क्योंकि comb जो है यहीं पर बन रहे होते हैं यह इसमें आप देखेंगे structure में तो इसमें hexagonal arrangement बनाकर फिर मक्यों के जो घर होता है वहाँ पर रखा जाता है यानि artificial चत्ते में इनको put किया जाता है रखा जाता है जैसे कि इनको रखन जो भाग होता है वो होता है brood chamber जिसको हम egg chamber भी कहते हैं आपको नाम से भी समझ में आ रहा होगा कि इसमें egg रखे जाते होंगे या इसमें brooding यानि इसमें बच्चे होंगे it is a wooden box wooden box वैसे तो आपको पता ही है कि artificial जो beehive है वो wooden का ही बनावा है which 5 to 10 frames can be placed जिसमें 5 से 10 frame रखे जा सकते हैं अब यहाँ पर again frame की जो संक्या है वो बदल दी गई है means actually आपको fix नहीं करना है लेकिन on average आपको दिहान रखना है कि around 10 frame तो हम इसमें use कर सकते हैं these frames are fitted into honey chambers at a certain distance called B space इनको honey chamber में इनको रखा जा सकता है यहाँ तो यह brood chamber ही है sorry यहाँ पर सिर्फ brood chamber और egg chamber में ऐसे तो रखे ही जाते हैं साथ यहाँ पर जो यह box बनाए गए हैं जैसे कि यहाँ पर आपको यह frame दिख रहे हैं इन में इस तरह से जैसे कि यह एक frame का ऊपर का part है तो दूसरा जो frame लगाए जाएगा वो इससे कुछ distance को लेकर फिर बनाए जाएगा कुछ distance का मतलब क्या हुआ यहाँ जो यह भाग है बीच का जो part है इसको हम be space करते हैं यानि एक दूसरे से इतने नजदीक भी नहीं लगाए जाते हैं यह जो frame होते हैं इनको तोड़े distance पे लगाया जाता है तो आप यह से भी समझ सकते हो जैसे कि यह एक wooden frame है again इ इनकी संक्या होती है लगबग 10 तक हो सकती है और इनके बीच में यह जो space जाब को दिख रहा है यह जो space है इसको हम be space कहते हैं क्योंकि यहां से be दूसरे जो यहां पर जो frame है उसमें enter नहीं करे देर इस ए hexagonal mass between the frames अब यह frames के सिर्फ एक corner दिखाया गया है यहां आप यह द प्लेट्स आपको दिख रही है यह प्लेट्स कहां पर रखी जाती है brood chamber में इसको रखा जाता है और इसमें इस तरह से hexagonal structure जो की wire से बना कर रखी जाती है ताकि मक्यां इसमें आसानी से घर बना सकें इस hexagonal mesh work as a chamber for bees, bees lay their eggs in this chamber इसमें क्या प्रोसेस हो रही है मक्यों के द कौम foundation are erected vertically in the incubation chamber इसको हम incubation कौन से incubation है इसको ही हम brood chamber को ही incubation chamber कहते हैं इसी में आप देख रहे होंगे यह एक इस तरह से रखा हुआ है इस तरह से और रखी हुई है यानि यह जो wooden frames जो है इनको brood chamber में vertically vertically रखा जाता है vertical position में इनको रखा जाता है तो यह बात भी brood chamber की यानि हमने देखा एक तो होता है इसमें stand उसके बाद में हमने देखा कि इसमें alighting board लगा सकते हैं मक्यों को उडान भरने के लिए यहाँ पर lending करने के लिए उसके बाद में bottom board होता है और bottom board के ऊपर के तरफ होता है brood chamber next जो है वो है grid और queen excluder ये जो super chamber और brood chamber के बीच में यहाँ पर एक जाली लगाई जाती है इस बीच वाले भाग में एक बार मैं इसको clear कर देता हूँ यानि हम बात कर रहते है queen excluder के बारे में queen जो excluder होता है वो दिखने में तो ऐसा होता है लेकिन इसकी location जो होती है वो brood chamber और जो super chamber है यहाँ बीच में इस जाली को रखा जाता है इस बीच वाले भाग में हम यहाँ पछले diagram में भी देख पा रहते है यहाँ जो यह पार्ट ह यह queen excluder होता है तो इसको यहाँ पर बीच में queen को यहाँ से इस chamber से उपर की तरफ वो जा नहीं पाए इसलिए यहाँ पर यह पार यहाँ पर लगाया जाता है क्योंकि जो मक्या है वो enter यहाँ से करती है और वो धीरे धीरे जो बच्चे देने का काम हम कह सकते हैं अंडे देन रहे हैं वो सब भी यहां पर प्रोसेस हो रही है लेकिन जो हनी जो बनाय जाएगा वो उपर वाले दो चेंबर जो एक चेंबर या दो चेंबर अलग अलग स्टोरेज के रूप में इसको बना सकते हैं जिसको हम हनी सूपर भी कह सकते हैं या सूपर चेंबर भी कहते हैं यहां इन में मक्ही जो है हनीबी जो है क्योंकि क्वीन जो होती है वो बड़े आकार की होती है तो इन पोर्स के मादम से वो उपर नहीं जा पाती है वो नीचे ही ब्रूड चेमबर में ही रह पाती है A protective net is placed in front of the of the ब्रूड चेमबर Barus चेमबर के सामने के तरफ यहां पर यह लगाई जाती है क्योंकि आप जानते है क्योंकि हनीबी में वर्कर्स होते है एक ड्रोन होते हैं और Queen होती है जो Queen है वो काफी बड़े आकार की होती है तो Queen इन से पोर्स से बाहर ने निकल पाती है लेकिन worker इससे निकल सकते हैं तब ही तो कहा गया है लेकिन queen इसमें एंटर नहीं कर सकती यानि हनी जो की ऊपर की तरफ जिसको हम super chamber भी कहते हैं इसी super chamber को हम honey chamber भी कह सकते हैं इसमें entry से उसको रोका जाए इसके लिए grid और queen excluder का प्रियोग किया जाता है next जो है वो है super chamber super chamber वो भाग होता है जहां पर जो honey जो है वो present होता है या honey बनाया जाता है it is located above the incubation chamber यह incubation chamber के उपर होता है यह हम कह सकते हैं brood chamber के उपर होता है workers are collected honey here by taking pollen and nectar pollen और nectar का use करते हुए pollen और nectar जो कि flower से मक्हियां प्राप्ट करते हैं फूलों से यह pollen और nectar प्राप्ट करते हैं इन से वो honey बनाते हैं in this part frames can be increased as per the requirement इसमें भी कुछ frames रखे जाते हैं जैसे कि आप diagram में भी देख सकते हैं जैसे कि यहां पर एक frame बाहर निकालावा है और और frame लगे हुए हैं इसमें कुछ frames जो लगे हुए हैं इन सब में अलग अलग जो इनके बीच में जो distance है अगर इसको और ध्यान से देखेंगे अगर इसको और हम ध्यान से देखते हैं तो इनके बीच में आपको यह gap दिख रहा है यह गैब दिख रहा है यह actually किस बात को बता रहा है यह B यह B space को बता रहा है यह B space यानी B जो होती है वो एक ही चत्ते बर रहे इसके यहीं पर रहे इसमें ही यहीं रहे इसलिए यह वो बीच में गैप बनाये जाता है जिसको हम B स्पेस कह रहे हैं और इसमें यह जो वूडन के जो फ्रेम हैं वो लगबग आपको पता चल गया लगबग 10 इसमें फ्रेम लगाए जा सकते हैं यह हमारी आफसक तानुसार हो सकते हैं यहनी हमारा जो आर्टिफिशल B हाइवे वो इस तरह से कम और ज्यादा हो सकता है इस चेमबर इस कवर्ड विट वूडन बोर्ड विच इस काल इनर कवर यह एक कवर के दौरा जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये inner cover के दोरा उपर से डखा हुआ था है यानि ये जो पार्ट है वो उपर की उपर से किसी भाग की तरफ डखा हुआ रहता है there are small holes in it for the moment of air इसमें किसमें जो inner cover होता है inner cover मान लिजए ये इस तरह का है तो इसमें बीच में एक होल बनाया जाता है जिससे हवा इसके अंदर आ और बाहर जा सके तो there are small holes in it for the moment of air सूपर चेमबर में नहीं बनाया जाते हैं ये ये सूपर चेमबर के उपर इस्तित जो inner cover है inner cover में ये होल बनाया जाते हैं आप इसको diagram के माद्ध हमसे भी देख सकते हैं जैसे कि आप यहां संदे यहां पर देखिए जैसे कि ये inner cover है inner cover में यहां पर आप जब ध्यान से देखेंगे तो इसमें एक होल दिखाई दे रहरा है यहां पर एक होल है जिसमें से मक्कियां यहां से जा सकती है लेकिन यहां से यह पेसेज इसलिए रखा जाता है यहां होल इसलिए बनाया जाता है तांकि यहां से हवा पास हो सके हवा को वायू का आदान परदान यहां से हो सके इसलिए बनाया जाता है नेक्स जो इसमें सूपर चेमबर के उपर की तरफ जपाया जाता है इसको high ceiling कहते हैं और इसको inner cover भी कह सकते हैं there is a hole in this part for working go to out इससे मखियां बाहर भी निकल सकती है और इससे हवा भी पास हो सकती है when there is a adverse weather or there is a shortage of flower outside जबकि weather condition अगर adverse condition हो प्रतिकुल प्रस्तियां हो या भोजन की बाहर कमी हो गई हो या flowers कम हो गई हो then a solution of the sugar is kept here तब इस भाग पर यानि inner जो cover है वहाँ पर कुछ sugar का solution रखा जाता है या जो sugar का solution है लगबग 1 to 1 ratio में रखा जा सकता है यानि अगर 1 kg sugar है तो उसमे 1 kg water add किया जा सकता है उससे solution इसको बनाया जा सकता है इसको और dilute भी किया जा सकता है sometimes this partition is used as a room to make two colonies in the same hive अगर एक ही hive में अगर हमें दो कोलोनिया बनानी हो तब यहां से उपर एक और हम इसके उपर दूसरा हम honeycomb बना सकते हैं means हम कह सकते हैं कि वहाँ पर एक और beehive का formation किया जा सकता है और उसके बाद में इस artificial जो honeycomb है honey जो बन रहा है ये artificial beehive जो form हो रहा है उसका अंतिम पार जो कि उपर की तरफ इस तिद होता है ए अपर रूफ made up of tin और jinx seat का ये बना हो सकता है is made over the roof which protect during the rains to keep the beehives warm or cool according to the season lift it up or inspection the hive इसको जो उपर की तरफ top cover है ये इसको तोड़ा सा slope में बनाया जा सकता है जो कि jinx से और tin से बना हो सकता है और इसको परिस्तित के अनुसार हटाया जा सकता है मख्यों को देखने के लिए top cover को हटा कर फिर देखा जा सकता है तो ये बात हुई artificial bee hive के बारे में ये तो सिर्फ बात हुई artificial bee hive के बारे में हम पढ़ रहे थे actually equipments that use in equipments that use in bee keeping यनि वो उपकरण जो bee keeping में इस्तमाल की जाते हैं जिसमें सबसे महत्वपूर्ट था हमारे सामने artificial bee hive उसके बाद में next जो उपकरण है वो है honey extractor honey extractor यानि जिससे हम सहद बाहर निकालते हैं तो वो आप diagram में देख सकते हैं इस तरह की एक metal से बने वी structure होती है जिसमें जो छटे होते हैं उनको हम लगा सकते हैं जो comb है उनको इनकी plates के बीतर लगा कर इसको घुमाया जाता है इसको rotate किया जाता है और यहां इस नली के माद्यम से सहद को इकटा कर लिया जाता है और यह centrifugal force की तरह इकटा किया जाता है सहद तो हम इसको पढ़ते हैं honey is extracted from the artificial hive by a honey extractor honey extractor के दुआरा हम इसको artificial beehive से हम क्या निकाल सकते हैं honey निकाल सकते हैं it is made up of metal यह metal का बना होता है जनरल यह tin का हो सकता है in this some netted bag are attached to the rotating pole rotating pole के साथ में कुछ हम bag भी लगा सकते हैं तांकि जो wax है वो बाहर की तरफ नहीं गिरे the foundation comb on which the bees collected honey is mounted on this rotor इन में से जो यह rotor है अलग-अलग जो rotor है इनके उपर यहां पर इनको जो foundation जो comb है जो इस तरह की comb जैसी सरचना है इसको इनके उपर लटका दिया जाता है and it rotates on the axis और इस axis पर जो यह बीच में axis है इसके उसाथ साथ में इसको गुमाया जाता है the removal of the comb is done by centrifugal force and the honey gets separated from the frame और उससे honey separate हो जाएगा no harm is done to the comb or frame of the hive इससे जो हमारे frame है वो सुरक्षित रहते हैं और इसमें से जो honey रहेगा इनमें से जो honey रहेगा वही सिर्फ separate होगा honey keeps fallen down from the wall of the drum इस drum में इसके बीच में नीचे पेंदे की तरफ honey इकटा हो जाएगा at the bottom of the drum there is a tap यहाँ पर एक tap होता है एक tap लगाय जा सकता है from which the यहाँ पर हम कह सकते हैं honey is taken out जिससे honey को बाहर निकाला जा सकता है then हमारे पास next appliances है next जो उपकरन है वो है एक knife चाकू हो सकता है honey is fitted into the cell inside the comb in the cell of the hive honey जो बरावा होता है आप देखते हैं कि एक cell के अंदर बंद होता है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके अंदर यह बंद रहता है इनके अंदर यह बंद रहता है तो इनके उपर actually cap लगावाता है एक उपर की दरफ covering होती है covering होने से यह आसानी से इससे अलग नहीं होता है तो इस आसानी से ये open हो जाए इसके लिए क्या करना होता है चाकू का प्रियोग किया जाता है there is a cap of the wax on the dam so it is necessary to remove these caps by the heating of the knives तो हम चाकू को गरम करके इनके जो cap जहां पर ये बंध है उसके उपर लगा कर इन caps को हटाया जा सकता है before placing the frame with the honey removal device जब हमें इस device में इन सहेद के जो comb foundation है इनको जब इसमें लगाया जाता है जब सहेद निकाल निकले उससे पहले ही हम चाकू को गरम करके knife को गरम करके इनके जो बाहर की तरफ cap लगे हुए होते हैं जैसे इस तरह की structure के अंदर की तरफ fill होता है लेकिन इसके उपर एक cover होता है तो इस cover को हटाया जाता है ये wax का बनावा होता है और इसको हटा कर फिर उसके अंदर रखा जाता है next जो है वो है bee whale और इसको हम bee curtain भी कह सकते हैं जिसको actually इस तरह से हम अपने चहरे को या हम और भी बड़ा कपड़ा हो तो उसको हम सरीर को cover कर सकते हैं by covering it the keepers protect himself from the sting of bees क्योंकि आप जानते हैं मक्हिया काटती है और इसमें sting होता है जिससे हमें कुछ pen feel होता है तो उससे बचने के लिए उससे बचने के लिए हम बी वेल का प्रियोग करते हैं next जो है smoker नाम से समझ में आ रहा है इस smoker इसमें दुएं उत्पन करने का गुण होता है जैसर कि आप यहां पर डाइग्राम में देख सकते हैं यह smoker होता है it is just a tin box यह tin से बनावा box होता है from which fumes come out from the end जिसके end part से यह fumes बाहर आ रही है इसके लावा brush का प्रियोग किया जाता है it is used in the clean frames frames को clean करने के लिए हम brush का प्रियोग कर सकते हैं या मक्यों को हटाने के लिए भी जो frame से हटाने के लिए भी in brush का use कर सकते हैं then a scrapper it is a sharp instrument like a knife which is used to scrap the door frames and separate the honey आप यहां पर देख सकते हैं यह scrapper है जिससे honey को यहां से अलग किया जा सकता है अगर हम सामाने रूप से इसको अलग करना चाहें इसके लावा gloves है there is no possibility to sting or injury और honey remains pure due to this we use the gloves अगर हमें sting से बचने के लिए या इनकी injury से बचने के लिए हमें gloves पहनने चाहिए इसके लावा honey pure बना रहे इसके लिए भी हमें इस तरह से जैसे इस व्यक्तिने पहने हुए है इस तरह एपी कल्चर करते समये सहथ प्राप्त करते समये हमें gloves का इस्तमाल करना चाहिए boots पहनने के लिए boots होने चाहिए जूते थोड़े से बड़े होने चाहिए तांकि हमें कोई मक्हेंगों को कहीं से काटने का डर भी नहीं रहे हाई black meter से हम आस पास के बातावन की humidity humidity को यानि आदरता को humidity को measure करने के लिए थर्मा Thirty Certain को measure करने के लिए thermometer का प्रियोग कि आजाता है ज़्यादा तर जो गरम इस्थान होते हैं वहाँ पर एपिकल्चर कम ही सपोर्ट करता है लेकिन जहां पर colder environment होता है ज़्यादा too much cold भी नहीं ठीक ठाग हो लगबग 15 degree Celsius के आसपास का या 20 degree Celsius के जो तापमान होता है वो मक्यों की growth के लिए हम कह सकते हैं एपिकल्चर के लिए best होता है आज के इस वीडियो में आपने जाना कि beekeeping में कौन-कौन से equipment इस्तमाल किये जाते हैं और beekeeping में कौन-कौन से methods जो कि हमने old indigenous methods और scientific method जो simply जिसमें कई तरह की process हो चुकी है कई तरह के development और हो चुके हैं इसके बारे में जाना नेक्स वीडियो में हम इससे संबनित कुछ और interesting factor के बारे में जानेंगे कि जैसे beehive का management किस प्रकार से किया जाता है कौन-कौन सी मक्यों को पाला जा सकता है कौन-कौन सी मक्यों को पाला जाने का मतलब कि मक्यों का nature कैसा होना चाहिए so उमीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा thank you, thank you to all